नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों इस वीडियो में आप लोग देखेंगे कि आपका C U E T main domains में फ़ाइन आर्ट का क्या सिलेबस है, कितने क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, उसमें से कितने क्वेश्चंस आपको अटैम्प्ट करने हैं, कौन-कौन सी यूनिट से कौन-कौन से टॉपिक से आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ये वीडियो स्पेशली उन बच्चों के लिए है जो बी एफ ए में एडमिशन लेना चाहते हैं। तो फ़ाइन आर्ट का जो कोड है वो तीन सौ बारह है बेटा, और painting, sculpture, graphic and commercial art सभी के लिए एक ही सिलेबस यहाँ पर सी यू टी में दिया गया है। आप लोगों को पचास क्वेश्चन का एक क्वेश्चन पेपर आप लोगों के लिए आएगा और उसमें से चालीस क्वेश्चन आपको करने हैं। कोई भी दस क्वेश्चन आप अपने मर्जी से स्किप कर सकते हैं। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले बेटा, अगर आप शिक्षा प्रवाह पर पहली बार आए हैं या आपने अभी तक भी शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको आपके रिजल्ट, मॉडल टेस्ट पेपर, आपके सिलेबस और सब्जेक्ट से रिलेटेड जानकारियाँ मिलती रहें। तो इसके अंदर बेटा फ़ाइन आर्ट में चार यूनिट आपके सिलेबस में यहाँ पर दी गई हैं, जिसमें पहली यूनिट है the Rajasthani and Pahari school of miniature painting, यानी राजस्थानी शैली और पहाड़ी शैली की लघु चित्र शैली, ठीक है। और सेकंड है the Mughal and Deccan school of miniature painting, यानी कि मुगल स्कूल और दक्षिणी स्कूल, यानी कि मुगल कला और दक्षिणी शैली के लघु चित्र शैलियाँ। तीसरा है आपका the Bengal school and cultural nationalism, Bengal school से संबंधित कला और उसके अलावा सांस्कृतिक राष्ट्रवाद पर आधारित कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। चौथी यूनिट में आपसे पूछा जाएगा the modern trends in Indian art, यानी कि आधुनिक कला, भारत की आधुनिक कला। तो बेटा यूनिट एक आ, हम देखना शुरू कर देते हैं। यूनिट एक में कौन कौन से टॉपिक्स आपको यहाँ पर कवर करने हैं। तो द राजस्थानी और पहाड़ी स्कूल जो कि सोलहवीं शताब्दी से उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य चली थी, उसके बीच में आपको इनका इंट्रोडक्शन याद कर लेना है। आपको पाल शैली, राजस्थानी शैली, मुगल शैली, दक्षिणी शैली और पहाड़ी शैली इस वक्त सोलह से उन्नीस के बीच, जो कि आपकी यूनिट टू में भी आ जाती है, उसको आपको अच्छे से पढ़ना है। और क्या क्या चीज़ें पढ़नी है तो उनका उद्भव और विकास, ठीक है, पाल शैली का, राजस्थानी शैली का, मुगल का, दक्षिणी पहाड़ी, इन शैली का उद्भव और विकास आपको पढ़ना है। कब हुआ, कैसे हुआ, कौन से राजा ने इनका चरम समय किस राजा के समय रहा, वो सारी चीज़ें। राजस्थानी शैली जब आप पढ़ोगे तो आपको मेवाड़, बूंदी, बीकानेर, किशनगढ़, जयपुर, इनको पढ़ना है और इनकी विशेषताएं पढ़नी है। इनके अलावा जो नाम आपको यहाँ सिलेबस में नहीं दे रखे वो आप नहीं पढ़ोगे, ठीक है। तो मेवाड़, बूंदी, बीकानेर, किशनगढ़ और जयपुर, ये आप लोगों को पढ़नी है, बाकी शैलियों को आप छोड़ सकते हैं। Second, study of following Rajasthani paintings. अब कौन कौन सी राजस्थानी पेंटिंग आपको पढ़नी है? तो सबसे पहले आपको पढ़नी है Arsh Ramayan, a folio from Ramayan painting of Shahabuddin. तो शहाबुद्दीन ने मेवाड़ शैली में आर्ष रामायण का चित्रण किया था। यहाँ पे मेवाड़ स्कूल से मतलब है शैली, यहाँ पर वो भी दिया गया है। सेकेंड है बेटा आपका वन कोर्ट सीन और हंटिंग सीन और फेस्टिवल सीन। तो मेवाड़ जगत सिंह द्वितीय के समय का ये चित्र है, इसको आपको पढ़ना है। बूंदी शैली में जो रागमाला और रसिक प्रिया पर चित्रांकन हुआ था वो आपको पढ़ना है। और ये है कोट विद कोट, यानी कि one painting of a hunting scene in a forest Maharaja, ये कोटा शैली का है, तो कोटा शैली से आपको इस चित्र को पढ़ना है। राधा बनी ठनी जो निहाल चंद ने किशनगढ़ में बनाया था, जो राजस्थानी शैली की शान है चित्र एक तरह से, उसको पढ़ना है। पाबू जी की फड़ जो भीलवाड़ा में आ, करी गई थी, लोक लोक कला है एक तरह से, तो वो आपको करनी है। मारू रागनी आपको पढ़नी है मेवाड़ शैली की। और राजा अनिरुद्ध सिंह हाडा जो बूंदी शैली का फेमस चित्र है वो पढ़ना है। चौगान प्लेयर्स जो जोधपुर में है उसको पढ़ना है। कृष्ण और स्विंग यानी झूले पर कृष्ण आपकी बुक में भी है, बीकानेर शैली का चित्र है वो। राधा बनी ठनी पहले आ चुका है, बता चुके हैं वो। भारत मीट्स राम, चित्रकूट में राम और भरत का मिलाप, ये भी आपकी बुक में है जो जयपुर शैली से है, इसको आपको पढ़ लेना है। जो आपकी सेकेंड यूनिट है बेटा द पहाड़ी स्कूल, तो पहाड़ी स्कूल में आप क्या पढ़े पढ़ेंगे, वही सब पढ़ेंगे। ओरिजिन एंड डेवलपमेंट यानी उद्भव और विकास, किसका, बसोली का, गुलेर का, कांगड़ा का। तीन स्कूल आपको पढ़ने हैं, गुलेर, कांगड़ा और बसोली, ठीक है। पेंटिंग कौन कौन सी पढ़ोगे, तो बेटा पेंटिंग में आप लोग पढ़ेंगे वन फोलियो ऑफ रामायण, ठीक है। रामायण जो बसोली शैली में आ, किया है, गीत गोविंद जयदेव ने जो लिखी है, जयदेव ने जो लिखी है और चित्रकार रहे हैं उसके मन को, ये चीज़ आपको पढ़ लेनी है बसोली शैली से। और कृष्ण लीला और भागवत पुराण जो लिखा है, जो गुलेर और कांगड़ा दोनों में बनाया गया है नैनसुख के द्वारा, उसको आपको पढ़ लेना है। तीसरा नायक नायिका भेद, बारहमासा और रागमाला, रागमाला, बारहमासा, नायक नायिका भेद जो गुलेर और कांगड़ा में बनाए गए हैं, इनको रीड कर लेना है। नंद यशोदा कृष्ण के साथ वृंदावन जाते हुए, जो कि किसका चित्र है, बसोली शैली, कांगड़ा शैली, इसको आपको पढ़ लेना है। यूनिट टू है बेटा आपकी the Mughal and Dakhani school of miniature painting, ठीक है। इसका भी उद्भव विकास आप लोग पढ़ लोगे, मेन फीचर्स आप लोग इनके जान लोगे। और उसके बाद आप मुग़ल पेंटिंग कौन कौन सी पढ़ोगे, तो अकबरनामा जो बसावन ने अकबर के समय में ग्रंथ लिखा था उसके सभी चित्र आप पढ़ लेंगे, जैसे उसके अंदर सलीम का जन्म चित्र भी है। Babur crossing the river, Son नदी पार करते हुए बाबर, जगन्नाथ इसके पेंटर हैं, अकबर के समय का चित्र है, वो पढ़ लोगे। और गोवर्धन पर्वत उठाते हुए कृष्ण जो चित्र है मिस्किन ने बनाया है, अकबर के समय का है, इसको पढ़ना है। बर्थ ऑफ सलीम, ये मैंने आपको बता दिया, बर्थ ऑफ सलीम, ये सलीम का जन्म चित्र किसमें है, अकबरनामा में है और ये रामदास ने बनाया है और अकबर के समय का है, इसको भी आप लोगों को पढ़ना है। पांचवा चित्र जो आपको दिया गया है जहांगीर होल्डिंग the picture, तो ये अबुल हसन ने बताया था, मेडोना पकड़े हुए जहांगीर, ठीक है। ये वाला चित्र आपको जहांगीर के समय का है जो पढ़ना है। और फैल्कन ऑन, ये आपने पढ़ा है, बहरी बाज वाला चित्र जो उस्ताद मंसूर ने बनाया है, आपकी बुक में है, जहांगीर कालीन चित्र है, इसको आपको पढ़ना है। कबीर रैदास भी बेटा आपकी बुक में है, फ़कीरुल्लाह खां, शाहजहां के टाइम का ये चित्र है। Marriage procession of Dara Shikoh, ये एकदम उत्तरी मुगलकालीन कला का चित्र है, हाजी मदनी ने बनाया है, इसको आपको पढ़ लेना है। इसके अलावा बेटा दक्षिणी स्कूल में आपको उसका उद्भव विकास, कौन से राजा के समय चरम रहा, किसने इसको शुरुआत करी, किसने पाला पोसा, आगे बढ़ाया, वो सारी चीज़ें आप इसके अंदर पढ़ लेंगे। और पेंटिंग कौन कौन सी पढ़ेंगे, इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय जो का जो कि बीजापुर के शासक थे और बीजापुर में ही ये चित्र बना है, तो इसको आप पढ़ोगे। रांग हिंडोला जो अहमदनगर में बना है, रागनी पंठसिका जो अहमदनगर का चित्र है, हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया मीर खुसरो हैदराबाद का चित्र है, चांद बीबी पोलो खेलते हुए या चौगान खेलते हुए गोलकुंडा शैली का चित्र है। ये चीज़ें आप पढ़ोगे। सिर्फ पांच चित्र आपको दक्षिणी शैली से पढ़ने हैं, इसके अलावा और कोई चित्र नहीं पढ़ना है। यूनिट तीन है बेटा the Bengal school and cultural nationalism, तो इसके अंदर new era in Indian art and introduction, तो उसके अंदर आप वही पढ़ोगे, आधुनिक कला का, आधुनिक कला क्या है, शुरुआत कैसे हुई, किसने। बेटा गला मेरा थोड़ा सा ख़राब है तो हो सकता है कि आपको बहुत अच्छे से आवाज़ ना आ रही हो, फिर भी आप थोड़ा समझने की कोशिश कर सकते हैं। तो अब बंगाल स्कूल के अंदर आप कौन कौन सी पेंटिंग पढ़ेंगे, तो समुद्र का मन मर्दन करते श्री राम जो राजा रवि वर्मा की पेंटिंग है, जर्नी एंड यानी यात्रा का अंत जो अवनींद्रनाथ टैगोर का है, पार सारथी जो नंदलाल बोस का है, Gazipur pottery painting based on Chughtai ने जो बनाया है चित्र उसको पढ़ना है, क्यूबिज्म पेंटिंग जो गगनेंद्रनाथ टैगोर ने बनाई थी वो आप पढ़ोगे, क्यूबिज्म यानी कि घनवाद पेंटिंग वाले आ, वाला चित्र। मदर एंड चाइल्ड यामिनी राय का है फेमस, तो आप mother and child. Female face Rabindranath Tagore female face, इसको शी यानी कि वह भी बोलते हैं। और हिल वुमेन्स पहाड़ी औरतें अमृता शेरगिल का चित्र है। शिव शक्ति वापस से नंदलाल बोस का चित्र है। रास लीला क्षितिंद्रनाथ मजूमदार का चित्र है। राधिका ये चगुतई का चित्र है। इसमें से मोस्टली चित्र बेटा आपके बुक में है। मेघदूत भी आपके बुक में है, रामगोपाल विजयवर्गीय का चित्र है, ये आपको पढ़ना है। इसके अलावा आपके बुक में बेटा नेशनल फ्लैग वाला एक चैप्टर है, है ना, जिसके सिंबलिक सिग्निफिकेंस दे रखे हैं, फॉर्म्स दे रखे हैं, कलर दे रखे हैं और उनका जो महत्व है वो बत वो बता रखा है, तो वो चीज़ें आप यहाँ पर देख लेंगे। सेकेंड है आपका contribution of Indian artist, struggle, national freedom movement, ये सारी चीज़ें आप पढ़ लेंगे। Tiller of a soil Nandlal Bose, ये चीज़ें आप पढ़ लेंगे। यूनिट फोर जिसके अंदर मॉडर्न ट्रेंड्स इंडियन आर्ट का इंट्रोडक्शन आपसे पूछा जाएगा, तो उसके अंदर आपको मदर टेरेसा चित्र को पढ़ लेना है जो एम एफ हुसैन का आपके बुक में आपको मिल जाएगा। बर्थ ऑफ पोएट्री के के हैबर का मिल जाएगा। गॉसिप यानी कि गपशप एन एस बेंद्रे का मिल जाएगा। और ये है तांत्रिक पेंटिंग, तांत्रिक प्रवृत्ति जी आर संतोष बनाते थे, ये आपके सिलेबस में नहीं है, बुक में नहीं है, मैं इसको एक्सप्लेन कर दूंगी अगर आप चाहेंगे तो। वर्ल्ड इमेज, शब्द और प्रतीक बेटा ये भी आपके बुक में है, के सी एस पन्नीकर का। और ये समुद्र का मन मर्दन करते राम, ये राजा रवि वर्मा का चित्र है। मदर चाइल्ड यामिनी राय का है। हल्दी पीसने वाली अमृता शेरगिल। और मदर टेरेसा दोबारा से यहाँ पे मदर टेरेसा दिया एम एफ हुसैन का। और the vulture यानी कि बाज जो दत्त पांडे का है। तो बेटा ये आपके दस चित्र हैं जो आपको किसमें कर लेने हैं, पढ़ लेना है मॉडर्न ट्रेंड्स में। स्कल्पचर आप कौन कौन से पढ़ोगे, तो ट्रम्प ऑफ लेबर यानी कि श्रम की विजय डी पी राय चौधरी आपके बुक में है। संथाल परिवार भी रामकिंकर बैच का। खड़ी हुई औरत धनराज भगत का।
अनसुनी चीखें अमरनाथ सहगल का, गणेश फिगर यानी जो गणेश है पी वी जानकी राव, धनपाल जो है शंकु चौधरी का और चतुर्मुखी अक्का येगरी राव, यानी कि सारे चित्र बेटा आपके बुक में हैं। आपको अपने बुक के सभी मतलब आठों स्कल्पचर पढ़ लेने हैं। ग्राफिक प्रिंट वर्लपूल यानी कि भंवर आपको पढ़ लेना है, कृष्णा रेड्डी का है। चिल्ड्रन बच्चे सोमनाथ होर का है, देवी ज्योति भट्ट का है, ऑफ वॉल्स दीवारों से सरोकार Anupam Sood, man woman and tree Lakshmana Gaur. तो ये ग्राफिक प्रिंट्स है पांच जो बेटा आपको पढ़ लेने हैं। तो ये ही है बस एक छोटा सा सिलेबस यानी कि आपकी पूरी बुक ट्वेल्थ क्लास की। कुछ ही चित्र इसके अंदर ऐसे हैं जो आपके सिलेबस में नहीं थे और वो इसके अंदर ऐड कर दिए गए हैं, तो मैं कोशिश करूँगी कि नेक्स्ट वीडियो में उनको एक्सप्लेन कर दूँ। तो ये वाली सिलेबस की तैयारी करके आपको अपना सी यू टी एग्ज़ाम देना है जो बच्चे बी एफ ए में एडमिशन लेना चाहते हैं। आशा करती हूँ बेटा वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहा होगा। तो आप मेरी वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। चैनल अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद दोस्तों।